दोस्तो वीडियो इस्टार्ट कने से पहले मैं आपको लाइप प्रूप दिखाना चाहूंगा ये हमारे पास है मोटो जी चववन 5G मोबाइल और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Android Setup का Notification कैसे हटाय जता है ये जो दोस्तो जो Notification सो हो रहा है इस Notification को आप अपने मोईल में कैसे हटाओगे यही आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो पहले नमर पे आप अपना मोईल वाइफाई से कनेक्ट के लिजे अगर आप मोईल का डाटा यूज करेंगे तो नहीं हो पाता है तो वाइफाई से आप अपना मोईल कनेक्ट के लिजे उसके बाद यहाँ पर इसी Notification पर आपको इस प्रकास से क्लिक करना है और यहाँ पर Continue Setup जो लिखा हुआ है इस पर Friends आपको क्लिक करना है और यहाँ पर Start का Option देखने को मिलेगा Start के Option पर आपको क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर देखे Getting Your Phone Ready का दोस्तों आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर Just आपको Wait कर लेना है उसके बाद इस तरह का Interface होगा इस पर आपको इस परगा से क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर देखे Checking Info लिखा हुआ है यहाँ पर भी आपको थोड़ी देर इंतजार कर लेना है उसके बाद इस तरह का Interface होगा आपके सामने आप यहाँ पर जो Skip का Option देखने को मिलेगा Skip के Option पर आपको क्लिक करना है फिर से Skip के Option पर आप क्लिक कर दीजे उसके बाद यहाँ पर भी थोड़ा Processing लेगा तो यहाँ पर भी आपको Just Wait कर लेना है उसके बाद दोस्तों आपका जो है Notification हट जाएगा Successfully जैसा के Friends आप देख पर हैं यहाँ से वो Notification पूरी तरह से दोस्तों जा चुगा है तो इस प् कोईल का Android setup का Notification हटा सकते हो बड़ी ही आसान तरीके से